हेलो बच्चों, एक बहुत ही डिफिकल्ट सा क्वेश्चन जिसमें चार्ज पार्टिकल को perpendicular electric field and magnetic field में रिलीज कर दिया जाता है, उसका मैं आपके लिए आसान तरीका लाया हूं। फर्स्ट इमेजिन कि चार्ज पार्टिकल एक व्हील के बेस पे है एंड वो व्हील जो है ग्राउंड पे प्योर रोलिंग कर रहा है। नाउ उसकी velocity of centre of mass आप मान सकते हो ई बाई बी के बराबर और ओमेगा आप मान सकते हो क्यू बी बाई एम के बराबर। तो अगर वो प्योर रोलिंग कर रहा है तो वी की वैल्यू क्या हो जाएगी, R omega. Now after time t वो जो चार्ज पार्टिकल है मान लो वो पहले के मुकाबले अब ओमेगा टी एंगल से घूम चुका है। तो अगर आपको वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन चाहिए तो आप सीधा सीधा लिख सकते हो v minus v cos of omega t, और अगर आपको y डायरेक्शन की वेलोसिटी चाहिए तो आप लिख सकते हो v sin of omega t। Similarly अगर आपको उसके डिस्प्लेसमेंट का x कंपोनेंट चाहिए तो you can write v t minus r sin omega t, और अगर आपको y डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो आप लिख सकते हो r minus r cos of omega t। Just v omega और r की वैल्यूज पुट करो, आप लोगों का आंसर आ जाएगा।